Hello everyone, welcome to my new blog. This is your Bharti Lalwani. How are you all? I hope you all are fine. Jappor में 2 days का night market लगा है 26th and 27th September का and it's 27th September. तो मैं आज महाँ night market विजिट करने वाली हूँ. मैं आपको अपना experience शेर करने ही की night market कैसा है. लोगों में तो बहुत तारीफ की है और मैंने काफी वीडियो भी देखी है Instagram देखी है. तो मुझे देखने में तो बहुत सुन्दर लग रहा है. लेकिन मैं वहाँ एच विजिट करने वाली हूँ. तो मैं आपको अपना experience शेर करूँगी की एक्च्वर मार्केट कैसा है. तब तक के लिए आप बनी रहे हैं. अब हम सिटी में एंटर कर चुके हैं. यह जैपूर का famous सर्गा सूली है. जो की रात में बहुत ही सुन्दर दिखता है. और अब हम यह आ गए हैं हवा महल के पास. यहां पे कुछ लोग फोटो क्लिक कर आ रहे हैं. अब यह आप देख सकते हैं. यह दो में गेट आ रहे हैं तो I think Diwali आने वाली है. तो यहां पे कुछ decoration का होने जा रहा है. तो इसलिए यहां पे कुछ management किया हुआ है. आप देख सकते हो यह किते सारी डंडी बगेर लेगी है. अब हम लोग एंटर करेंगे. बट यहां पे बहुत जादा ही भीड है. आप देख सकते हो. I don't know कैसे एं इसलिए नहीं है. बोल रहे हैं, टिकेट फिनिश हो चुकी है. ऐसे कैसे हो सकता है? अब हम वापस जा रहे हैं निराश होके. क्योंकि टिकेट नहीं मिली हमें. बहुत ज्यादा ही भीड है. यह क्यों मुस्कुरा रहा है? इसलिए अब हम बाहर बाहर से तर्शन करके जा र बेटर लग फोर नेक्स टाइम. जबकि मार्केट तो 2 बचे तक था. हम 11 बचे पहुंचे और हमने देखा कि पार्किंग फैसलेटी नहीं थी कहीं भी. लोग कूट कूट कर वहां जा रहे थे, बॉइस बगेरा जो थे. तो वहां एंट्री टिकेट का क्या मतलब हो मुझे समझ नहीं आया. जब हम लोग एं लेते तो हम वहां enjoy नहीं कर पाते, कुछ डेख नहीं पाते. तो मेरा experience तो बहुत ही गंदा था. जहां पर पार्किंग की फैसलेटी नहीं हो, या फिर कोई पुलिस मानेजमेंट नहीं हो, तो इसलेटी नहीं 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 तो मैं बोलूँगी कि केबल 2 देज का मार्क जब लगा उसके बाद तो लोगों पता चला, तो next day इतनी जादा पबलिक हो गई कि काफी लोग मैं देख रही थी, I think हमारे संग के इतनी सारी पबलिक थी, इतनी सारी जो आई होई थी, सारे लोग रिटन कर रहे थे, उनको पता ही नहीं था कि अब टिकेट अबलेबल नह सारे लोग हमारे संग्जोपी थे, और हमारे बाद भी लोग आ रहे थे, सब लोगों को निराज रुपी धर जाना पड़ा, अब अगर हम बात करें अंदर्मान स्टॉल्स की, तो दो दिन में उन्होंने क्या ही अर्न किया होगा, like second day भी 11 जे एंट्री क्लोस कर दी थी, तो क्या ही मतलगा, या तो आप days को increase करते, या फे proper management रखते, so that more people can visit there, और मुझे तो means नहीं अच्छा लगा, आप कमेंड में बतायेगा, कि कोहन कोहन मां गया, और किस को मांगे अच्छा लगा, okay bye, thank you, see you soon in the next video, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, bye bye